Hello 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 everyone, welcome to our channel let's practice together. तो आज का जो ProblemOfTheDay है वह sort a k sorted doubly link list. Question में क्या बोल रहा है कि आपको एक डबली लिंक लिस्ट दिया गया है और एक के इंटीजर दिया गया है। ये के इंटीजर क्या बोल रहा है कि आपका ईच नोड जो है वो at most k indices away from its target position है। आपका काम क्या करना है, सॉर्ट करके डबली लिंक लिस्ट को रिटर्न करना है। अब देखो इस लाइन का मतलब समझते हैं हम लोग कि मान लो आपको एक डबली लिंक लिस्ट दिया गया था 3 2 1 5 6 4, सॉर्ट करने के बाद कैसा दिखेगा 1 2 3 4 5 6। तो जो 3 था मेरा फर्स्ट पोजीशन पे, सॉर्ट करने के बाद कहाँ चला गया, थर्ड पोजीशन पे। यानी कि टारगेट पोजीशन से इनिशियल पोजीशन कितनी दूरी पे है, दो दूरी पे है। यही वो कह रहा है यहाँ पे एटमोस्ट के इंडिसेस, यानी कि मैक्स टू मैक्स। एटमोस्ट का मतलब क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा, यानी कि कम से कम कुछ भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। जैसे 5 को देख लो, इनिशियली कहाँ था, फोर्थ पोजीशन पे, टारगेट कहाँ था, फिफ्थ पोजीशन, यानी कि डिस्टेंस कितना हो गया, 1। समझ गए? तो यही है आपका क्वेश्चन। अब मान लो, देखो सबसे पहले डबली लिंक लिस्ट समझते हैं। नॉर्मल लिंक लिस्ट में क्या होता था, हमारे पास एक डेटा पार्ट रहता था, एक एड्रेस पार्ट, नेक्स्ट रहता था ना, यानी कि वो लेफ्ट टू राइट ट्रेवर्सल कर सकते थे उसमें। लेकिन डबली लिंक लिस्ट में ना एक डेटा पार्ट रहता है और दो एड्रेस पार्ट रहता है। यानी कि हम लोग देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर में भी देख सकते हैं कि एक डेटा है, एक दिस डॉट नेक्स्ट है और दिस डॉट प्रीवियस है। यानी कि किसी भी नोड पे खड़ा रह के हम लोग लेफ्ट भी जा सकते हैं और राइट भी जा सकते हैं। समझ गए? अब मान लो कि आपको ये के सॉर्टेड नहीं रहता, मैं आपको बोलता कि मैं आपको सिर्फ एक डबली लिंक लिस्ट दे रहा हूं, आपका काम क्या है, सॉर्ट करके दे दो। आप कैसे बनाते हो उस क्वेश्चन को, वो समझते हैं हम लोग। अगर वो समझ में आ गया तो ये सारे क्वेश्चन हम लोग इस टाइप के के सॉर्टेड, एन सॉर्टेड कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले काम क्या करते हैं कि ये जो भी मेरा नोड्स दिया हुआ है ना 3 2 1 5 6 4, हम हर नोड को किसी एक डेटा स्ट्रक्चर पे स्टोर कर लेते, यानी कि 3 2 1 5 6 4 ऐसे दिखता। अब मैं बोलता कि ऐसा डेटा स्ट्रक्चर रखो जहां से मिनिमम वैल्यू निकालना, जिसका नोड है, जो भी नोड है उसका मिनिमम वैल्यू निकालना बहुत ही आसान होता, ठीक है, जिसमें कम से कम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लेता। हम लोग उस डेटा स्ट्रक्चर पे बाद में बात करते हैं। तो मान लो कि मेरा कोई एक ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है जहाँ पे मैंने सारे नोड को स्टोर कर लिया। अब मैं एक फंक्शन कॉल कर रहा हूँ जहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि मेरा जो मिनिमम वैल्यू है ना वो मुझे नोड रिटर्न करो। तो सबसे पहले क्या रिटर्न करेगा, 1, बिल्कुल। तो जैसे ही 1 रिटर्न कर दिया, मैं बोला अपने डेटा स्ट्रक्चर से उस 1 नोड को हटा दो, बढ़िया। अब उस 1 के नेक्स्ट में सेकेंड मिनिमम वैल्यू निकालो। अब जो मेरा डेटा स्ट्रक्चर छोटा सा बचा उससे नेक्स्ट मिनिमम क्या आएगा, 2 आएगा। तो मैं बोलूंगा 2 को वहां से पॉप करो और 1 के नेक्स्ट में जाकर के रख दो। अब जैसे ही 1 के नेक्स्ट में रख दिया ना पहले अभी वाले को, तो उसके जो प्रीवियस में है उसमें भी तो कुछ स्टोर करना है, तो वो लास्ट नोड को भी हम लोग स्टोर करके रखेंगे। तब हम लोग बोलेंगे कि 2 के प्रीवियस में लास्ट नोड को भी लिंक कर दो। तो ये मेरा क्या आ गया, डबली लिंक लिस्ट आ गया। सिमिलरली उसी तरह नेक्स्ट खोजेगा, नेक्स्ट मेरा मिनिमम आएगा 3, उसी तरह नेक्स्ट मिनिमम आएगा 4, 5 एंड सो ऑन, मेरा शॉर्टेस्ट हो गया। और सिमिलरली 3 के प्रीवियस में उसके लास्ट वाले को, 4 के प्रीवियस में उसके लास्ट वाले को, इस तरह हमारा डबल लिंक लिस्ट कंप्लीट हो जाएगा और शॉर्टेस्ट भी हो जाएगा, ठीक है, मतलब शॉर्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये बताओ कि कौन सा डेटा स्ट्रक्चर यूज करे जहां से ऐसे जो मिनिमम निकालना बहुत ही आसान होगा।
तो इस केस में आता है हमारा क्या, मीन हीप। अगर आपने पढ़ा है कभी कि हम लोग मीन हीप कैसे बनाते हैं तो आपका, आपके लिए क्वेश्चन बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि हमें कुछ नहीं करना है, एक मीन हीप बनाना है, उससे हमारा मिनिमम वैल्यू निकालना है और उसको एक नए लिंक लिस्ट में स्टोर करते हुए जाना है। ठीक है, तो हम लोग जो CPlusPlus में पढ़ते हैं मीन हीप बनाने के लिए, उसको बोलते हैं priority queue. Priority queue basically क्या करता है, जिस भी नोड का आप प्रायोरिटी सेट कर दोगे उसको वो टॉप में रिटर्न कर देगा। तो ये जो है पहला क्या लेता है, डेटा टाइप लेता है, दूसरा कंटेनर टाइप लेता है, क्या कंटेनर रहेगा, और तीसरा में जो आप अपना फंक्शन लिख सकते हो जो भी आप इससे काम करवाना चाहते हो, यानी कि बेसिकली प्रायोरिटी सेट करना चाहते हो। तो हमारा जो प्रायोरिटी सेट होगा आज वो क्या होगा, मिनिमम हीप का होगा, यानी कि हमें मीन वैल्यू जो है वो पहले चाहिए। अब जो ये फंक्शन बनाते हैं ना, इसको हम लोग कंपैरेटर फंक्शन बोलते हैं। इसकी डिटेल वीडियो मैंने बनाई है अपने चैनल पे, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से यूज कर सकते हैं। ठीक है, चलो तो सबसे पहले हम लोग ये वाला क्वेश्चन का कोड लिखते हैं और फिर हम लोग देखेंगे इसको के सॉर्टेड के लिए कैसे ऑप्टिमाइज किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग लेंगे एक प्रायोरिटी क्यू। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ प्रायोरिटी क्यू। प्रायोरिटी क्यू का टाइप क्या रहेगा, तो जो डेटा टाइप रहेगा वो सेम नोड वाला टाइप, तो डीएलएल पॉइंटर हम लोग ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। दूसरा कंटेनर क्या रहेगा, वेक्टर रहेगा, और इसका भी जो टाइप रहेगा वो डीएलएल नोड का टाइप रहेगा। यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीसरा जो है हम लोगों का एक कंपैरेटर फंक्शन रहेगा, लेट्स नेम इट कंपेयर, और जो हमारा प्रायोरिटी क्यू का नाम है उसको हम लोग पीक्यू रख सकते हैं। बेसिकली ये मीन हीप होगा। ठीक है, अब हम लोग ये कंपैरेटर फंक्शन भी बना सकते हैं। तो चलो कंपेयर फंक्शन कैसे बनाएंगे, हम लोग एक यहाँ पे स्ट्रक्चर लिख देते हैं इसका, एकदम सिंपल है। अगर आप ये कैसे लिख रहा हूं मैं ये जानना चाहते हो तो इसके लिए वो वीडियो जरूर देखना, यहाँ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कंपेयर, और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डालेंगे बुलियन ऑपरेटर जो भी हम लोग यूज कर रहे हैं, और हमारा टाइप क्या क्या लेगा, ये जो पैरामीटर्स लेगा वो लेगा दो नोड को, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं डीएलएल नोड पॉइंटर ए, मान लो यहाँ पे ए वैल्यू है, उसी तरह डीएलएल नोड पॉइंटर बी, इस ए और बी का कंपेयर करके हमें रिटर्न करेगा। तो मैं बोलूंगा कि रिटर्न करना ए का डेटा अगर ग्रेटर है तो उसको बी के डेटा से, तो उसको रिटर्न कर देना। तो ये बेसिकली क्या करेगा, नेक्स्ट में नेक्स्ट जाते जाएगा, जो भी बिगर एलिमेंट है यानी कि असेंडिंग ऑर्डर हमारा बना देगा। ठीक है, तो ये हो गया मेरा कंपैरेटर फंक्शन। बस हमारा प्रायोरिटी क्यू बन करके रेडी है। हम लोग क्या करेंगे, एक लूप चलाएंगे, कहां से कहां तक लूप चलना है इसके बारे में बात करते हैं। मतलब हम लोग अपने सबसे पहले प्रायोरिटी क्यू में मैंने क्या बोला, सारे के सारे एलिमेंट का रखो और एक एक करके मीन उठा करके उसको बना दो। तो हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, तो जो भी मेरा लेंथ है, मान लो मेरा लेंथ एन है यहाँ पर डबली लिंक लिस्ट का, तो मीन हीप में हमारा स्टोरेज कितना चाहिए था पहले, ऑर्डर ऑफ एन। लेकिन अगर ध्यान से नीचे देखें ना तो यहाँ पे बोल रहा है आपके पास स्पेस ऑर्डर ऑफ के है, यानी कि अगर के सॉर्टेड में आपको के इंटीजर पास किया गया है तो आप उतना ही स्पेस ले सकते हो। अब देखो के सॉर्टेड का मतलब क्या हुआ और यहाँ पे हम लोग सिर्फ ऑर्डर ऑफ के से कैसे इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। अगर बोल रहा है आपको कि एटमोस्ट कोई भी इंडिसेस से एटमोस्ट के इंडिसेस की दूरी पर है टारगेट पोजीशन, यानी कि क्या मतलब हुआ, यानी कि थ्री जो है मैक्स टू मैक्स कहाँ जा सकता था, थ्री जो है या तो फर्स्ट पोजीशन पे रहता, या तो सेकंड पोजीशन पे रहता, या तो थर्ड पोजीशन पे रहता। यानी कि वन जो है, वन मेरा कहाँ पे है, वन हम हमेशा फर्स्ट पे रहेगा। तो वन अगर हमें खोजना है ओरिजिनल वाले पे जो अभी हम लोगों को दिया हुआ है, वो मैक्स टू मैक्स कहाँ पे जाएगा, स्टार्टिंग के तीन पोजीशन पे हो सकता है। तभी तो के इक्वल्स टू टू हम लोग निकाल सकते हैं, three minus one, three minus two और थ्री माइनस थ्री, ठीक है। तो इसलिए हम लोग कह रहे हैं कि अगर हमें के वैल्यू दिया हुआ है तो हमारा जो मिनिमम एलिमेंट रहेगा या जो हमारा हेड पे जाएगा वो कहाँ पे रहेगा, के प्लस वन एलिमेंट्स में रहेगा। यानी कि अगर के का वैल्यू टू दिया हुआ है तो स्टार्टिंग के तीन एलिमेंट्स में मेरा वो मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट करेगा। तब तो देखो वन जो है वो कहाँ हो सकता है, अगर वन फिफ्थ पोजीशन पे रहता तो के इक्वल्स टू टू कभी भी होता नहीं होता, क्योंकि हम लोगों ने क्या देखा था कि टारगेट वैल्यू से ओरिजिनल पोजीशन की दूरी जो है वही तो के है। तो हम बोल सकते हैं कि स्टार्टिंग में हम लोगों को जो रखना है आई का value I equals to zero, I should be less than equals to K, उतने एलिमेंट्स को हम लोग को पुश करना है स्टार्टिंग में, तभी तो हमारा ऑर्डर ऑफ के इस टाइम स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को भी मेंटेन करके रख रहा है। तो यही आपको समझना था यहाँ पे कि हम लोगों ने जो नॉर्मल अगर डबल लिंक लिस्ट दिया रहा था सॉर्ट करने के लिए, तो हम लोग क्या करते, सारे के सारे एलिमेंट्स को एक बार में हम लोग अपने प्रायोरिटी क्यू में डाल देते। लेकिन जबकि ये के सॉर्टेड एलिमेंट्स दिया गया है, इसलिए हम लोग सिर्फ स्टार्टिंग में के एलिमेंट्स को ही अपने प्रायोरिटी क्यू में डालेंगे, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग बोलेंगे अपना पी क्यू में पुश करते चलो, जो भी मेरा एलिमेंट है यहाँ पे तो हेड दिया हुआ है, इसको ट्रेवर्स करना है, तो हम लोग इसको नहीं करना चाहते, तो हम लोग एक नया पॉइंटर ले लेते हैं। यहाँ पे पॉइंटर ले लिया करंट, जो कि हेड के बराबर है, और हम लोग करंट को नेक्स्ट नेक्स्ट कर सकते हैं। तो पुश कर दो पहले करंट को और करंट को एक आगे मूव कर दो, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं करंट का नेक्स्ट, बस बढ़िया। तो इस करंट के लिए भी हम लोग एक चेक डाल देते हैं ताकि हमारा कभी मेमोरी ओवरफ्लो ना हो। तो अगर करंट एग्जिस्ट करता है and I is less than equal to K, तभी हम लोग इसको पुश करेंगे, काम खत्म। अब हम लोग को क्या करना था, एक नया नोड बनाना था ना, जिसको हम लोग नया डबली लिंक लिस्ट बना करके रिटर्न करने वाले हैं। तो बस उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, D L L node pointer एक ले लेते हैं, मान लो न्यू हेड, ठीक है। न्यू हेड इक्वल्स टू हो गया नल पीटीआर, और आपका एक ले लेते हैं हम लोग, ये जो प्रीवियस वाला में रखेंगे जो हम लोगों को वन के साथ वापस में डालना है, उसके लिए और एक पॉइंटर ले लेते हैं, लास्ट एलिमेंट करके ले लेते हैं, that is also null PTR in starting. अब हमारा एक वाइल लूप चलेगा। वाइल लूप किसमें चलेगा, हमारे प्रायोरिटी क्यू पे, कि जब तक मेरा प्रायोरिटी क्यू खाली ना हो जाए तब तक ये वाइल लूप चलाते रहो। किसके लिए, ताकि हम लोग मिनिमम वैल्यू निकाले अपने प्रायोरिटी क्यू से और उसको एक नए नोड में बनाते चले, उसी के लिए। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं ऑटो, यहाँ पे मैं एक टैब ले लेता हूँ, auto smallest will be what, जो भी मेरा प्रायोरिटी क्यू के टॉप में रहेगा वही हो गया। और इसी के साथ हम लोग यहाँ पे प्रायोरिटी क्यू को पॉप भी कर सकते हैं, तो हमारा साइज जो है वो मेंटेन रहेगा ऑर्डर ऑफ के का। बढ़िया। अब हम लोग क्या करेंगे, चेक कर लेते हैं क्या मेरा न्यू नोड ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। अगर मेरा न्यू हेड जो है यहाँ पे ये अगर ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं करता है तो हम लोग बोल सकते हैं कि मेरा जो न्यू हेड रहेगा वो क्या रहेगा, ये जो स्मॉलेस्ट है वही रहेगा।
यही तो है, हम लोग यहाँ लिख देते हैं डायरेक्टली कि अगर मेरा न्यू हेड एग्जिस्ट नहीं कर रहा था then new head will be nothing but smallest one. लेकिन अगर एग्जिस्ट कर रहा था तो क्या होगा, तब हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये जो लास्ट पॉइंटर था उसके नेक्स्ट में डाल दो अभी जो मेरा करंट वाला स्मॉलेस्ट आया हुआ है। अगर मान लो वन ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो वन तो मेरा लास्ट रहेगा, उसके नेक्स्ट में स्मॉलेस्ट को डाल देना। तो हम लोग को ये भी तो असाइन करना है कि स्मॉलेस्ट के प्रीवियस में क्या जाएगा, स्मॉलेस्ट के प्रीवियस में होना चाहिए लास्ट वाले को, लास्ट वाले को। और अब जो नया लास्ट हो जाएगा, जो अभी मेरा करंट स्मॉलेस्ट था उसको बना देंगे हम लोग नया लास्ट। ये सिंपली हम लोग लिंक करने के लिए लिख रहे हैं इतना वाला चार लाइन, ये आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखो न्यू हेड पहले वन नहीं था तो हम लोगों ने वन को न्यू हेड बना दिया और हम लोग वन के प्रीवियस में लास्ट को जो कि नल पॉइंटर था उसको डाल दिया, तो वन जो है किसी को भी डिनोट नहीं कर रहा है। नेक्स्ट जब एलिमेंट में टू में आते हैं, हम लोग देख रहे हैं न्यू हेड ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, तो लास्ट एलिमेंट क्या था, वन था, तो वन के नेक्स्ट में टू को डाल दो, तो वन के नेक्स्ट में टू को डाल दिए, और टू के प्रीवियस में किसको डाल दिए, वन को डाल दिए, और अब वन मेरा आगे मूव हो गया, यानी कि वन मेरा अब टू हो गया। बस यही है वो चार लाइन। अब इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, एक एक करके नेक्स्ट एलिमेंट को मूव करते जाएंगे अपने प्रायोरिटी क्यू में, क्योंकि के सॉर्टेड का मतलब ये है कि नेक्स्ट एलिमेंट आप लेते जाओ वो आपका एग्जिस्ट करेगा उसमें। यही तो अभी हमने समझा ना। तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो भी मेरा पी क्यू था उसमें आप पुश कर दो किसको, करंट एलिमेंट को, और हमारा same current will be nothing but current का नेक्स्ट। काम खत्म हो गया हमारा। और जैसे ही आप इस वाइल लूप से बाहर आओगे आपका काम खत्म। लास्ट तक हम लोग पहुंच चुके हैं। हमें पता है कि लास्ट एलिमेंट को भी नल पॉइंटर से डिनोट करना पड़ेगा, तभी जाके हमारा लिंक लिस्ट कंप्लीट होगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि अगर लास्ट एग्जिस्ट कर रहा है तो आप क्या करो, लास्ट के नेक्स्ट में डाल दो आप नल पीटीआर को, हमारा हो गया डबली लिंक लिस्ट कंप्लीट। और हम लोग यहाँ पे रिटर्न कर देंगे न्यू हेड को, क्योंकि हम लोगों ने उसको मूव नहीं किया है, बल्कि हमारा हेड पॉइंटर की तरह ये काम कर रहा है। हमारा काम हो गया डन। अब देखो यहाँ पे हम लोग का बोल रहा है नंबर ऑफ नोड्स वन भी हो सकते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे कंपाइल एंड रन करें, हमारा काम कंप्लीट हो जाना चाहिए, क्योंकि एक के लिए भी ये आराम से काम करेगा। और यहाँ पे बोल रहा है कि गड़बड़ क्या हो गया है, at the end of the declaration. जब भी हम लोग स्ट्रक्चर लिखते हैं ना, यहाँ पे सेमीकोलन बहुत ज़रूरत है, तो आप वो जरूर दे देना। And let's compile and run. तो I hope आपको समझ में आया होगा अगर हमारा ये सही से काम कर गया तो। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हमने गलती किया है कहीं पे पॉइंटर देने पे, प्रायोरिटी क्यू का स्पेलिंग हमने गलती कर दिया है, P R I O R I T Y होता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स है, इससे आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीख सकते हो। One two three four five six हमारा एकदम सही आ रहा है। Let's submit the code और आपके सारे टेस्ट केस पास हो जाने चाहिए, ठीक है। बस इतना सा था आज का कोड। अब देखो समझते हैं, ड्राई रन करते हैं। Three two one five six four था, हमने क्या किया, सबसे पहले एक प्रायोरिटी क्यू बनाया। प्रायोरिटी क्यू में बोला कि मिनिमम वैल्यू बनाना, उसके लिए हमने एक कंपेरेटर फंक्शन बनाया जो कि लॉजिक लिखा कि अगर ए का डेटा ग्रेटर देन बी का डेटा है तो रिटर्न कर देना उसको। तो ये क्या करेगा, मीन हीप बना दिया, यानी कि जो भी वैल्यू मेरा लोएस्ट रहेगा वो सबसे स्टार्टिंग में रहेगा। हमने क्या किया, के प्लस वन एलिमेंट्स को पुश किया अपने प्रायोरिटी क्यू में, यानी कि स्टार्टिंग में पुश किया क्या होगा, पुश होगा थ्री टू वन, क्योंकि हमारा के का वैल्यू था टू।
ठीक है, ये बस ये हो गया मेरा प्रायोरिटी क्यू में। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं, स्मॉलेस्ट खोजते हैं। स्मॉलेस्ट क्या मिलेगा? पहले बार में वन मिलेगा, तो हम लोग बोल रहे हैं स्मॉलेस्ट हो गया वन। न्यू हेड था बिल्कुल भी नहीं है, तो न्यू हेड मेरा क्या हो गया, वन आ गया यहाँ पे। अब वन के एल्स में तो जाएगा नहीं कभी, नीचे आते हैं, वन के प्रीवियस में डाल दिया लास्ट, लास्ट था मेरा नल, यानी कि वन के प्रीवियस में क्या आ गया, वन है यहाँ पे, वन के प्रीवियस में क्या आ गया मेरा नल पॉइंटर आ गया, डबल अगर हम लोग लिंक लिस्ट बना रहे हैं तो। और लास्ट हो गया स्मॉलेस्ट, यानी कि लास्ट भी मेरा अभी क्या है, वन है, यही तो था मेरा, ठीक है। उसके बाद हमने बोला करंट में, यहाँ तो हम लोग को वन को पॉप भी कर दिया हमने, तो मेरा थ्री टू जस्ट एग्जिस्ट कर रहा है अभी। तो फिर हमने पुश किया नेक्स्ट एलिमेंट को, यानी कि फाइव को। तो अभी मेरे पीक्यू में क्या है, अभी हमारे प्रायोरिटी क्यू में क्या है, थ्री है, टू है एंड फाइव है, थ्री टू है फाइव है, बहुत बढ़िया। फिर हम लोग स्मॉलेस्ट पे गए क्योंकि अभी मेरा प्रायोरिटी क्यू एम्प्टी नहीं हुआ है। अब नेक्स्ट एलिमेंट क्या आएगा, नेक्स्ट एलिमेंट आएगा टू। अब बोल रहा है न्यू हेड ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, बिल्कुल एग्जिस्ट कर रहा है। तो लास्ट के नेक्स्ट में, लास्ट मेरा क्या था, वन था, वन के नेक्स्ट में आप टू को डाल दो क्योंकि वही मेरा स्मॉलेस्ट है। तो मेरा अभी इस तरह दिखेगा मेरा डबली लिंक लिस्ट। और अब बोल रहे हैं क्या कि स्मॉलेस्ट के प्रीवियस में भी लास्ट डाल दो, यानी कि टू भी वन को डिनोट कर रहा है। मान के चलना कि यहाँ पे एक और एरो है जो कि टू वन को भी एग्जिस्ट कर रहा है, ये यही बना रहा है, ठीक है, प्रीवियस के लिए। तो यहाँ वन से टू और टू से वन दोनों लिंक हो चुका है। मैं यहाँ पे ऐसे डाल देता हूँ, प्रीवियस के लिए भी डिनोट कर दिया, बढ़िया। और अब लास्ट जो है मेरा स्मॉलेस्ट है, यानी कि लास्ट क्या है अब टू है, समझ गए। तो टू जो यहाँ से पॉप हो चुका है प्रायोरिटी क्यू से, तो टू भी अब यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। अब नेक्स्ट एलिमेंट क्या आएगा, सिक्स आएगा, तो सिक्स को हमने पुश कर दिया अपने प्रायोरिटी क्यू में, बहुत बढ़िया। अब बताओ यहाँ पे मिनिमम वैल्यू क्या आएगा स्मॉलेस्ट का, थ्री आएगा क्योंकि वो भी एग्जिस्ट कर रहा है यहाँ पे। यहाँ पे आ गया थ्री, सेम यहाँ पे थ्री आ जाएगा इससे लिंक, यहाँ पे हो जाएगा थ्री से लिंक हो जाएगा आपका टू। बस इसी तरह हम लोग आगे बढ़ेंगे। स्मॉलेस्ट क्या हो जाएगा थ्री, और यहाँ से थ्री हो जाएगा पॉप, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे हम लोगों ने पी क्यू डॉट पॉप लिखा हुआ है, और यहाँ पे आ जाएगा एलिमेंट फोर। तो देखो प्रायोरिटी क्यू में अभी भी तीन ही एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहे हैं और सारे के सारे एलिमेंट आ चुके हैं। तो नेक्स्ट स्मॉलेस्ट हमें मिलेगा फोर, ठीक है। उस तरह यहाँ पे फोर लिंक हो जाएगा, फिर फाइव लिंक हो जाएगा, फिर सिक्स लिंक हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया कैसे ड्राई रन किया हमने, और बहुत ही ईजी कोड है। आप एक बार खुद से गो थ्रू करना, कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.